हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे अपने प्लेटफॉर्म EXAM POWER के ऊपर। दोस्तों आज का जो वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं कि आपको एक महीने के अंदर अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी कैसे करनी चाहिए ताकि आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। आप 90% प्लस स्कोर करना अगर चाहते हैं तो आपकी एक स्ट्रैटेजी जो है वो पूरी प्लानिंग के साथ में आपको काम करना पड़ेगा। अगर देखिए कोई भी इंसान होता है, अगर उसकी प्लानिंग नहीं होती है तो क्या वो अच्छा काम कर पाता है? बिना प्लानिंग के हम सुबह अगर उठते भी नहीं है, अगर हमें मान लो कहीं पे जाना है और हमने अलार्म नहीं लगाया तो हम सुबह नहीं उठेंगे तो वहाँ पे जहाँ हमें पहुँचना है वहाँ हम लेट पहुँचेंगे, ठीक है। तो इसलिए प्लानिंग किसी भी काम को करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे फिर वो पढ़ाई हो, चाहे फिर वो बिजनेस हो, चाहे फिर व्हाटएवर वो कुछ भी हो। अगर आप कुछ भी काम करते हैं तो अगर आपकी एक अच्छी प्लानिंग नहीं है तो आप उसमें सक्सेस नहीं कर सकते। ज़रूरी ये नहीं है कि आपने उस काम को किया या फिर नहीं किया, क्योंकि Term 2 सभी बच्चे देने वाले हैं। Term 2 देना इंपॉर्टेंट नहीं है, Term 2 देने के बाद में जो उसका रिजल्ट आता है वो अच्छा आना चाहिए, ये बात इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए हमारे पास में पूरी प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए, अच्छा टाइम टेबल होना चाहिए, राइट। और रेगुलरली हमें पढ़ाई करनी पड़ेगी, और पढ़ाई करने के साथ साथ में हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना, क्योंकि बहुत सारे टीचर आपको ये बातें तो बता देते हैं कि आपको दिन में 6 घंटे पढ़ना चाहिए या फिर आपको दिन में 3 घंटे पढ़ना चाहिए या दिन में आपको 10 घंटे पढ़ना चाहिए। बहुत सारे टीचर या फिर बहुत सारे यूट्यूब पर, अ, यूट्यूब पर आपने वीडियो देखे होंगे। तो इस वीडियो में मैं ये बात नहीं करूंगा कि आपको 2 घंटे पढ़ना चाहिए, 1 घंटे पढ़ना चाहिए, इस सब्जेक्ट को इतना टाइम देना चाहिए। इस वीडियो में प्रॉपर एक, एक महीने की एक पूरी प्लानिंग होगी। अभी तक मैं मान के चल रहा हूँ कि आपका Term 2 का जो है एक महीना बचा हुआ है, ऐसा मान के चलते हैं, अभी तक डेट नहीं आई है, लेकिन फिर भी हम मान के चलते हैं कि आपके पास में 30 दिन है। तो अब आप इन 30 दिन को किस तरीके से डिजाइन करें ताकि आप Term 2 में अच्छा स्कोर कर पाएं। इसके अंदर आपकी जो है वो स्टडी प्लानिंग तो रहेगी ही, साथ में ये भी रहेगा कि कौन से सब्जेक्ट को आपको कितना पढ़ना है और कौन से सब्जेक्ट में से क्या-क्या पढ़ना है, राइट। क्या-क्या पढ़ना है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि, अ, बहुत सारे, अ, बच्चों को ये बात नहीं पता होती, फिर वो हार्ड वर्क करते हैं, 10-10 घंटे पढ़ते हैं, फिर उतना रिजल्ट उनको नहीं मिल पाता जितनी उन्होंने मेहनत की थी, राइट। तो रिजल्ट लेने के लिए हार्डवर्क ही जरूरी नहीं है, मेहनत ही जरूरी नहीं है। सब लोग कहते हैं कि मेहनत करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। नो डाउट कि बिना मेहनत के कोई भी काम नहीं होता, मेहनत करनी चाहिए, लेकिन एक अगर राइट, एक सही दिशा में अगर मेहनत नहीं की गई है, एक सही डायरेक्शन में अगर मेहनत नहीं की गई है, तो बेटा रिजल्ट नहीं आता है। क्योंकि गधा भी मेहनत करता है, लेकिन गधे और घोड़े में फर्क क्या होता है? घोड़ा जो है वो रेस में दौड़ता है और गधा जो है वो वजन ढोता है। आप समझ रहे हो? तो इन दोनों में हमने अगर बात समझ ली कि मेहनत करने में और मेहनत को सही दिशा में करने में क्या फर्क होता है, क्योंकि अगर अपन मेहनत करते हैं और सही दिशा में करेंगे तो हमारा रिजल्ट अच्छा रहेगा। सबसे पहली बात कि बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता है कि जितना हम पढ़ते हैं उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितना हमें स्कीप करना है। क्योंकि जब आपको ये पता, पता लगने लग जाता है ना कि ये Term 2 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको मुझे स्कीप करना है, तो आप क्या करोगे, उस चीज़ को स्कीप कर दोगे और जो बाकी बचा हुआ पोर्शन है उसको आप पढ़ लोगे। तो उससे क्या होगा कि जब आप सारा पढ़ते तो आप एक घंटा मान लो, एक घंटा उस पूरे पोर्शन को एक घंटे पढ़ते थे, तो आपने पता लगा लिया कि Term 2 में ये चीज़ नहीं आएगी, आपने उसको स्किप कर दिया, तो बाकी जो एक घंटा अगर आपने जो था आपके पास में अगर वो आपने कवर किया तो सोचो आपका रिजल्ट कितना अच्छा आने वाला है। वो कहते हैं ना कि एक एक फुट के 100 गड्ढे खोदने से अच्छा है 100 फुट का एक ही गड्ढा खोद लो, पानी उसी में से निकलने वाला है। तो इसी तरीके से हमें जो है वो प्रिपरेशन करनी है हमारी। आज के इस पूरे वीडियो में कंप्लीटली हम डिटेल से बात करेंगे कि आपको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, किस तरीके से आपकी तैयारी करनी है। आप सबको सिलेबस पता चल गया होगा, CBSE ने कुछ कुछ पोर्शन डिलीट कर दिया है तो वो आपको पता है, वो आपको स्किप करना है। दूसरी चीज़, अब बहुत सारे बच्चे जो है वो मुझे टेलीग्राम पे भी मैसेज कर रहे थे और उनका एक सवाल था कि सर PYQ का जो वेटेज है या फिर PYQ जो है वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Term 2 के लिए। तो देखो बेटा, मैं आपको बता दूं, आपको ये तो पता चल गया है कि पेपर आपका सब्जेक्टिव होगा अगर केस जो है वो ज़्यादा खराब नहीं हुए तो। अगर केसेस अच्छे रहे, मान लो कि ठीक है सही तरीके से चीज़ें हो रही हैं, तो पेपर आपका सब्जेक्टिव होने वाला है। तो सबसे पहली चीज़, आपको पेपर लिखते टाइम पे एक बात का हमेशा ध्यान रखना है, आपको नोटबुक की जो पर्सनैलिटी है उस पर आपको पूरा का पूरा ध्यान देना है। क्या होती है नोटबुक की पर्सनैलिटी, इस पर मैं डिटेल से बात करूंगा, लेकिन उससे पहले पेपर देने से पहले की जो चीज़ें हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। आपको एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, लगातार नहीं पढ़ना है, आपको डिवाइड रूल में पढ़ना है। डिवाइड रूल का मतलब आप समझ रहे हो, क्योंकि हम किसी भी काम को लगातार करते हैं तो हमारा ब्रेन जो है, साइंस भी इस बात को कहता है कि हमारा जो ब्रेन है वो कुछ ही समय के लिए एक्टिव रह पाता है, उसके बाद में वो एक्टिव नहीं रहता। आप काम करते हैं लेकिन वो चीज़ों को स्टोर करना बंद कर देता है। लगातार अगर मान लो आप 10 घंटे किसी काम को कर रहे हो, एक ही काम को 10 घंटे कर रहे हो, तो जितना जो है वो इनपुट या फिर जितना जितनी चीजें आप अपना ब्रेन 2 से 3 घंटे में जितना स्टोर करेगा, उतना अगर आप 10 घंटे लगातार किसी काम को कर रहे हो तो वो काम आपका बेकार हो जाएगा। तो इसके लिए आपको करना सिंपल सा यही है, आप लगातार 60 या फिर 90 का रूल अप्लाई कीजिए। या तो आप लगातार छह, अ, 60 मिनट पढ़िए या फिर 90 मिनट पढ़िए, फिर छोटा सा ब्रेक ले लीजिए। ब्रेक के टाइम पे क्या करना है, कुछ बच्चे क्या करते हैं, ब्रेक के टाइम पे यूट्यूब के शॉर्ट्स देखने लगते हैं, इंस्टाग्राम पे चले जाते हैं, पिंकी ने क्या मैसेज किया है, सुनीता ने क्या मैसेज किया है, राइट, जानवी ने मुझे क्या मैसेज किया है, जानवी तुम सिर्फ मेरी हो, राइट। तो इस टाइप के जो बच्चे होते हैं ना, उनका जो ब्रेक होता है वो बहुत लंबा हो जाता है। जो 5 मिनट का जहां पे ब्रेक उनको बोला गया है वहां उनका 500 मिनट का चला जाता है और कई कई बार 50 मिनट तक पहुंच जाते हो। 500 मिनट थोड़ा मैंने ज्यादा बता दिया, 50 रुपए काटो इसके ओवर एक्टिंग के, हैं, राइट। <laughs> कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ऐसा, लेकिन ऐसा नहीं है बेटा। देखो सिंपल सी बात बताऊं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, आप में से भी 80% बच्चे ऐसे हैं जिनको अगर बोला जाए कि केवल 5 मिनट का ब्रेक लेना है तो वो पता है कितना ब्रेक लेते हैं, वो 50 मिनट का ब्रेक लेते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आप 60 या फिर 90 मिनट का अगर रूल अप्लाई कर रहे हैं, मान लो आप लगातार 60 मिनट पढ़ लिए या फिर लगातार 90 मिनट आप पढ़ लिए, उसके बाद में आप 5 मिनट का ब्रेक ले रहे हो, तो उस ब्रेक टाइम में आपको क्या करना है, मैं जो आपको बता रहा हूँ ना, लिटरली अगर आपने वो फॉलो किया ना, जो 5 मिनट का ब्रेक है उसमें आपको मोटिवेशन पे काम करना है।
या तो आप छोटा कोई वीडियो अपने फ़ोन में रखिए जो आपको मोटिवेट करता हो। आप मुझसे मोटिवेट होते हैं तो मेरी कोई क्लिप देख लीजिए, या फिर अपने मम्मी पापा से मोटिवेट होते हैं तो 5 मिनट जाके मम्मी से बात कर लिए, पापा से बात कर लिए। ये चीज़ सबसे ज़्यादा आपकी प्रिपरेशन में सबसे बड़ा फैक्ट डालेगी। अगर इस तरीके से हम काम करेंगे ना तो डेफिनेटली हमारा जो टारगेट है 95%, 90%, 96% वो हम अचीव कर सकते हैं। इसको अचीव करने के लिए एक राइट प्लानिंग, राइट प्लानिंग का पहला पड़ाव पढ़ने से स्टार्ट होता है। पढ़ाई करते टाइम पे आपको सिंपल सा ध्यान एक बात का जरूर रखना है, 60-90 आप पढ़ रहे हो, 60-90 में 5 मिनट का आप ब्रेक ले रहे हो, उन 5 मिनट के अंदर आप कोई भी मोटिवेशनल चीज़ आप देखिए जो आपको मोटिवेट करता है, जो जोश भरता है कि भाई आज तो फोड़ देंगे, आज तो फोड़ देंगे, ठीक है। जैसा जोश आप जब 1 घंटे पढ़ने बैठे थे ना, उस टाइम जो जोश था उसको बरकरार रखिए, उसको मत टूटने दीजिए। क्योंकि कुछ बच्चे क्या करते हैं, स्टार्टिंग में जोश रहता है, ठीक है भाई आज तो पेलेंगे, आज तो पेलेंगे, आज तो पेलेंगे, लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलता है वैसे वैसे उनका जो जोश है, उनकी जो पावर है वो कम हो जाती है। तो हमें क्या करना है, उस पावर को बूस्ट करते रहना है। क्योंकि जब हम किसी काम को मन लगा के करते हैं ना, रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। तो मन लगा के करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उस पावर को बरकरार रखना पड़ेगा। तो उस पावर को बरकरार रखने के लिए क्या करना है, जो 5 मिनट का ब्रेक मैं आपको बता रहा हूँ ना, चाहे आप 60 मिनट के बाद में 5 मिनट ले रहे हैं या फिर आप 90 मिनट के बाद में 5 मिनट ले रहे हैं, ये जो 5 मिनट हैं ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनके ऊपर फोकस करो, पढ़ाई धड़ाधड़ से होगी भाई, और रिजल्ट तो पढ़ने से ही आएगा, क्योंकि कोई चूरन नहीं है, किसी के पास भी चूरन नहीं है कि घोल के पिला दिया ये लो 97% मिल गए ना, पढ़ने से ही रिजल्ट आएगा। तो पढ़ने से रिजल्ट अगर आता है, अगर हमारे मास्टर जी हमारे गुरुजी कह रहे हैं कि रिजल्ट पढ़ने से आता है तो पढ़ाई करेंगे। पढ़ाई करने का तरीका क्या है, क्योंकि जब तक मन नहीं लगेगा तब तक पढ़ाई नहीं होगी। मन लगाने के लिए स्टार्टिंग में जो जोश है उसको टूटने नहीं दे रहा है, वो सबके अलग अलग फैक्टर होते हैं। कुछ लोगों को जो है वो पिंकी के मैसेज देखने से जो है वो मोटिवेशन मिलता है, किसी को मम्मी पापा से बात करने में मोटिवेशन मिलता है, किसी को कुछ करने से मोटिवेशन मिलता है। तो उन 5 मिनट के अंदर आपको वो काम कीजिए जिससे आपका जोश बरकरार रहता है, समझ रहे हैं। उसके बाद आपको क्या स्कीप करना है इस पे आता है। स्कीप करने के लिए आपको सबसे पहला काम करना है, अपना पैटर्न देखना है। आपको एग्जाम का पैटर्न देखना सबसे ज्यादा जरूरी है। Term 2 का आपने पैटर्न नहीं देखा है, मैंने बहुत सारे वीडियोज डाल रखे हैं, ठीक है। जो स्कूल में आप 10-12 घंटे वेस्ट करते थे ना, अब ऑनलाइन का सबसे बड़ा फायदा यही है कि ऑनलाइन के अंदर आपके वो घंटे वेस्ट नहीं होने वाले। जो काम आप 10 दिन में स्कूल में होता था वो अब ऑनलाइन में 2 से 3 घंटे में हो जाता है, राइट। जहां पे एक चैप्टर स्कूल में 7 दिन में खत्म होता था, 5 दिन में खत्म होता था, अब ऑनलाइन के माध्यम से आप उसको 2 घंटे में, 3 घंटे में, 4 घंटे में खत्म कर सकते हो। मैंने भी बहुत सारे वन शॉट वीडियोस डाल रखे हैं, आप देखना उनको जाकर के, बहुत अच्छे तरीके से Term 2 की प्रिपरेशन करा रहा हूँ। इवन मैंने तो हर एक चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बता रखे हैं, पर चैप्टर मैंने कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाले हैं, ठीक है। तो स्किप करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल सा काम करना है, आपको पैटर्न देखना है और आपको पीवाईक्यूज पे फोकस करना है। पीवाईक्यूज को पढ़ने का जो सही तरीका है उसके ऊपर मैंने एक बहुत ही डिटेल वीडियो बनाया है कि पीवाईक्यूज को क्या सही मेथड है जिससे आप पीवाईक्यूज को पढ़ करके भी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में या Playlist आप चेक कीजिएगा, Playlist में वीडियो के जो है वो लिंक मिल जाएगी, या फिर कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है, और अगर ये वीडियो पसंद आया ना दोस्तों तो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खिलखिलाते रहना। Tata bye bye, take care, love you, keep supporting and keep sharing.